हेलो दोस्तों, मैं कमल प्रजापति और आप देख रहे हैं interior k funde. आज हम बात करेंगे अलग-अलग तरह के माइका के बारे में, यानी कि laminate के बारे में। आज के दौर में हर तरह के फर्नीचर में laminate का यूज किया जा रहा है। यदि आप अपने घर या ऑफिस के लिए laminate sheets खरीदने जा रहे हैं या फिर laminate के बारे में आपको जानकारी चाहिए तो इस video को ज़रूर देखिए, क्योंकि ये video आपके लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होगी। तो दोस्तों, video को देर ना करते हुए video को शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। माइका, sunmica और laminate के बारे में बहुत से लोगों को कन्फ्यूजन है कि ये अलग-अलग चीज़ें हैं, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। ये सब एक ही प्रोडक्ट मटेरियल है जिसको अलग-अलग नामों से जाना जाता है। दरअसल बात ऐसा है कि sunmica laminate बनाने वाली एक कंपनी का नाम है और ये कंपनी बहुत ही पुरानी है। इसके एडवर्टाइजमेंट का असर इतना ज़्यादा था कि लोगों को laminate का जो नाम है उसको sunmica या माइका के नाम से लोग जानने लगे। अब बात करते हैं कि laminate sheet क्या है। दोस्तों, इसके टेक्निकल चीज़ों पर हम बात नहीं करेंगे क्योंकि इस video में इसकी कोई ज़रूरत नहीं है। तो laminate sheet एक पतली डेकोरेटिव मटेरियल है जो अलग-अलग प्रिंटों में, कलर्स में, टेक्सचर में, लुक्स वगैरह में मार्केट में इजी अवेलेबल होती है। अगर हम इसके यूज के बारे में बात करें तो wardrobe, kitchen cabinet, bed, desk, TV unit, table, wall panel, door etcetera में लगभग सभी जगहों पर इसका इस्तेमाल किया जाता है ताकि फर्नीचर सुंदर और अट्रैक्टिव दिख सके। अब बात करते हैं इसके साइज और thickness के बारे में। अगर इसके साइज को देखें तो ये आठ बाई चार के शीट में मार्केट में अवेलेबल होती है, यानी कि बत्तीस स्क्वायर फीट में आती है। जबकि इसका जो thickness है वो point six M M, point seven two M M, point eight M M, one M M, one point two five M M और one point five M M के thickness में मार्केट में अवेलेबल होती है। जब भी laminate खरीदे तो उसके thickness को ज़रूर देखें, क्योंकि thickness जितना ज़्यादा होगी उस laminate की लाइफ और मजबूती उतना ही ज़्यादा होगी। अगर thickness के आधार पर laminate का प्राइस को देखें तो पॉइंट सिक्स एम एम का और point seven two M M का ये आपको पाँच सौ रुपये से साढ़े सात सौ रुपये के आसपास में मिल जाती है। वहीं आपको जो पॉइंट एट का laminate है ये आपको साढ़े आठ सौ रुपये से लेकर ग्यारह सौ तक आ, मिलती है। जबकि वन एम एम का, one point two five M M का, one point five M M वाली जो laminates होती है वो आपको पंद्रह सौ रुपये से लेकर पच्चीस सौ रुपये के आसपास में मिलती है। देखिए, प्राइस इस बात पर भी डिपेंड करता है कि आपकी laminate का ब्रांड क्या है और आप किस लोकेशन से परचेज कर रहे हैं, क्योंकि इस पर प्राइस अप डाउन हो सकती है। तो इस video में बस इतना ही। next video में हम बात करेंगे कि आ, किस thickness का यूज कहाँ करनी चाहिए। इसके साथ ही साथ इस पर भी बात करेंगे कि कौन सा कलर, जो laminates का कलर है, प्रिंट है, उसके साथ में टेक्सचर है, उन सब का इस्तेमाल हम किस किस जगहों पर करते हैं।
अगर video पसंद आए तो लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। अगर किसी तरीके का video में डाउट हो तो कमेंट सेक्शन पे ज़रूर लिखें ताकि मैं उसका रिप्लाई दे सकूं। तब तक के लिए गाइस video को देखते रहिए, हंसते रहिए और मुस्कुराते रहिए।